आज थोड़ी इंपोर्टिंट टॉपिक्स की बारे हम बात कर लेते हैं इंपोर्टेंट टॉपिक्स ठीक है तो मेन टॉपिक्स जो है हमारा वो है टीटील टीटील मतलब होता है ट्रांसिस्टर ट्रांसिस्टर लॉजिक ठीक है दूसरी चीज सीमोस बहुत मैं नाम भी सुना होगा आपने सीमोस होता है कॉंप्लीमेंटरी मेटल ऑक्साइड सेमी कंड़क्टर ठीक है कॉंप्लीमेंटरी मेटल अक्साइड सेमी कंड़क्टर यह होता है टेटल और सीमोस तो टेटल की खास बात ही होती है कुछ पॉइंट जो याद करने है दो पॉइंट डिखाऊंगो जाद नहीं इसके पस खुप सारी लिस्ट होती है फंक्शन की है और मुस्ट पॉपिलर हो रहा है आजकल की जामने में ट्रिकेंटली ट्रांसिस्टर ट्रांसिटर लॉजिक इस फेमस लॉजिक दूसरा सीमोस जो है वह वह ओफर करता है अगर पेबर में आता है तो यह सारे पॉइंट लूपावर कंज़ाप्शन ठीक है सीमोस जो है वह वह लूपावर कंज़ाप्शन ओफर करता है यतनी बात आप वह क्लियर है अब कर लेते हैं इस फेमली के ठीक है करेक्टर स्टिक्स ओफ फामिलीज ठीक है बैग्राउंड नॉइज आरोगा स्वारी इसके लिए मेरी बात को ध्यान से सुनना ठीक है क्या तो आप जो मैं बता रहा हूं वो देखते रहो टीटील की बारे में बात करते हैं ठीक है अबर आपको लॉजिक फामिलीज के बारे में डीटेल देता हूं तो लॉजिक फामिलीज जो होती है ना लॉजिक फामिलीज होती है वो दो तरह की होती है एक दो बाइपोलर लॉजिक फामिली और एक यूनि पोलर लॉजिक फामिली तो बाइपोलर भी दो तरह की होता है saturated saturated satura t e d है न और unsaturated ठीक है bipolar logic family दूदर है bipolar और unipolar unipolar भी तीन तरह की थी न पहला होता है पी मोस दूदरा जानते हैं से मोस है न बाइप लोजिक फैमिली जो होती है वो saturated unsaturated होती है saturated भी बहुत तरह की होती है पहला RTL DCTL ITL sorry IAL sorry ITL HDL DTL और DTL अगे unsaturated होती है इस शौट की अपने सब्सक्राइब की पूरी लोजिक फैमिली है पूरी की पूरी ठीक है तो हम क्या बात करने जा रहे थे ठीक है have a numerical designation 5400 और 7400 सीरीज ठीक है फिर बात आती है तो इसमें नाइंड गेट होता है यात्रेगा नाइंड गेट होता है इसमें पॉर्थ पॉइंट पॉर्थ पॉइंट क्याता है कि जो वेन आउट है तेन है पावर तेन है पीडी तेन है और एन है यह जिरो पॉइंट फूर फूर पॉइंट से हमारे टीटील की अब बात आ जाती है हमारे पास सीमोज की सीमोज से बात करता हूं सीमोज जो है पहला पॉइंट इट हैस बोथ एमस आई एंड एलसाई डिवाइस टीके इसमें दोनों डिवाइस होते हैं सेकेंड जेंग कि इट हैस अन्यूमेरिकल डिजिगनेशन एस फूर थाउजन सेरीज तीसरी चीज कि यह जो बेसिक गेट होता है इसमें वो इन वी एर टी इट इनवर्टिड होता है या बोथ कहलो कि बोथ नैंड और नौर होते हैं ठीके और नौर होते हैं इसका फैन आउट होता है 50 पावर और डी एक पीडी जो होता है इसका वह तू फाइफ एनम होता है इसका थी ठीक है यह भी बात हमारी टीटील्स यह मोज़की अब फॉर आल एवर्ट देख लिए क्या होता है कि fan out मतलब क्या होता है fan out का मतलब क्या होता है ठीक है हम ने fan out यूस करहा है इसका मतलब यह है the number of loads that the output the number of loads that the output of the gate can drive to fan out the other thing is power consumption power division power dissipation pdm power dissipation to fan out the number of load that the output of the gate can drive the output drive to fan out the power dissipation is power consumed per gate power dissipation now we have NM we have used NM noise margin margin again it is the limit of noise voltage that can be present without about disturbing proper operation of circuit it is the limit of noise limit of noise noise margin of voltage that can be present without disrupting proper operation on circuit power delay is the average delay time for the signal to propagate input to output the number of loads that can be seen in the description of the video thanks for watching and in the next class we will discuss ram-roam in the description you will get the number of loads that can be added in the description झाल झाल झाल